बच्चों, आज हम देखेंगे पहली कविता झाड़। ऐका व म्हणा, यानी आप सुनिए और बोलिए भी। चिंगीनं लावलं एक झाड, झाडाला म्हणाली लवकर वाढ। चिंगी, ये देखिए एक बच्ची है चिंगी, इसका नाम चिंगी है। इसने एक पौधा लगाया। चिंगीनं लावलं झाड, उसने एक पौधा लगाया। झाडाला म्हणाली लवकर वाढ। फिर उसने उस पौधे से क्या कहा कि भाई तुम जल्दी जल्दी बड़े हो जाओ। वो देखो फोटो में आपको पानी डालती दिखाई दे रही है और उससे कह रही है कि तुम जल्दी बड़े हो जाओ। तुला रोज घालीन पाणी, तुझ्यासाठी गाईन गाणी। अब चिंगी उससे क्या कह रही है कि मैं तुम्हारे लिए रोज पानी डालूंगी। जैसे हमको भूख लगती है, बड़ा होने के लिए खाना खाना पड़ता है, ऐसे ही पौधों को भी पानी लगता है, पानी उनकी गिजा है। तो चिंगी उससे क्या कह रही है कि मैं तुम्हें रोज पानी डालूंगी और तुम्हारे लिए प्यारे प्यारे गाने भी गाऊंगी ताकि तुम्हें अच्छा लगे। गाणी ऐकून फुलं फुलतील, फुलपाखरांचे थवे झुलतील। क्या कह रही चिंगी कि जब मैं उनके लिए गाने गाऊंगी तो उसके ऊपर जो फूल और पत्तियां है वो झूमने लगेंगे। जैसे हम गाना सुन के नाचने लगते हैं, तो वैसे ही चिंगी क्या कह रही है कि जब मैं उसके लिए गाना गाऊंगी तो वो उसके फूल और पत्तियां जो है वो झूमने लग जाएंगे। फूल पाखरांचे तवे थवे झुलतील, यानी वो उसका गाना सुनकर झूमने लग जाएंगे। फुलतील फुलं छान छान, हसत राहील पान न पान। फुलतील फुलं छान छान मतलब कि जब जैसे कि देखो ये पौधा बड़ा हो गया तो अब इसके अंदर फूल कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। तो चिंगी यही सोच रही है कि जब ये बड़ा हो जाएगा तो उसके जो फूल है उसमें अच्छे अच्छे फूल आएंगे और उसके पत्ते, पत्तियां, फूल वगैरह ये सब हमेशा हंसते खेलते रहेंगे। ये जैसे तितलियां यहाँ नजर आ रही है हमको, ये चिंगी का पौधा बड़ा हो गया, बड़ा होने के बाद उस पे फूल पत्तियां आ गई, तो ये फूल पत्तियां झूमने लगी और उनके साथ साथ जो है ये तितलियां भी उनके ऊपर मंडराने लगी। तो प्यारे बच्चों, ये कविता थी जिसको ज्ञानदा आसोलकर ने लिखा है। ठीक है।
तो प्यारे बच्चों, झाड़ इस कविता से चिंगी ने हमें कितना अच्छा पैगाम दिया कि हमने झाड़ लगाने चाहिए, उन्हें रोज़ पानी डालना चाहिए, जैसे हम खाना खाते हैं बड़ा होने के लिए, ऐसे ही उन्हें भी बड़ा होने के लिए पानी डालना चाहिए। फिर जब ये पेड़ पौधे बड़े हो जाएंगे तो उन पे फूल फल जो है हमारे इस्तेमाल में आते हैं। और इनसे सबसे अहम बात ये कि हमें, हम जो सांस लेते हैं तो ये जो हवा नाक के ज़रिए हमें अंदर जिस्म में जाती है, इसे ऑक्सीजन कहा जाता है। और ये पेड़ पौधों से ही जो है हवा में ऑक्सीजन फैलती है। तो हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन नहायत ज़रूरी होती है। तो इसी तरह हमने भी चिंगी के जैसे पेड़ पौधे लगाने चाहिए और उनकी देखभाल भी करनी चाहिए। और कुछ?
एक नंबर जबरदस्त।